स्वागत है दोस्तों इस नए वीडियो में इस वीडियो में आज हम चर्चा करेंगे जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि इंटर रेल्वे रिक्वेस्ट ट्रांसफर का जो एन उसी का वन येर का रिवैलिडेशन का लेटर आया था उसके सम्मंद में तीन लेटर का लिया गया था तो आज मैं उस बताऊंगा लेटर 85 अबलिक 2020 अक्टूबर 12020 ने एक अक्टूबर 2020 के लेटर के सम्मंद में जिसमें भी सेम बात कही गई है इंटर रेल्वेस्ट ट्रांसफर हाडशिप इंग फेस्ट बैस्टाफ इसमें बताया गया है कि as the railways are aware transfer on request of official working on the zone इसमें लिखा है कि railways cannot be, यानि जोनल ट्रांसफर, transfer on request of official working on the zonal railways cannot be claimed as a matter of right यानि आप transfer को अपना अधिकार समझ के demand नहीं कर सकते हैं However, enabling provision under ministry of railway decision below rule 226 of IRAC wall 1 allows transfer of railways servant यानि तब भी इस नियम के हिसाब से IRAC wall 1 के 226 के हिसाब से Group CK employees का on request के grounds पे transfer होता है और इसके लिए railway board ने कई तरह के guideline समय समय पर जारी किये हैं इसके बाद second pair है कि despite इसके बावजू several executive orders issued बहुत सारे निर्देश जारी किये जाने के बावजू ताकि करमचारियों को दिक्कतों का सामना ना करना पर है या कम से कम दिक्कत हो कई तरह की शिकायते करमचारियों की तरफ से आई है और federation के कई तरह के request आए हैं कि transfer request को properly process नहीं किया जाता है यह भी देखा गया है कि NOC issue करने के बाद, NOC मिलने के बाद, accepting railway के बाद जो concerned staff है उसको transfer नहीं किया जाता और यह transfer होने में कई बार एक साल से ज़्यादा लग जाता है NOC आने के बावजूद और तब तक में जब तक में रिलीव होता है तब तक में वहां के vacancy fill हो जाती है और जब यह transfer होके जाता है तो उसके बाद वो कहीं का भी नहीं रहता यानि pendulum की तरफ इस डिविजन का पैरेंट डिविजन का ना उधर करा तो यह clear cut now nowhere to go having been relieved by the parent railway तो यह clear cut ऐसा कई बार देखा गया है कि आपका यहां से transfer हुआ वहां पे vacancy full हो गई तो आपके पसंद का division ना देते ही वहां आपको option देते कि ठीक है आप आ गए हो तो चलो यह division आपको दिया जाएगा चाहिए तो ले लीजिए और तब उस समय वह division दिया जाता है जिस division की demand actual में सबसे कम रहती है कोई उस division का भी बंदा नहीं जाना चाहता है तो ऐसे situation आती है यानि वहां पहुँचके भी आप 8-10 गंटा अपने hometown या अपने पसंदीदा division से ज़्यादा दूर जाके करते हैं इतने साल वेट करने यह कई बार कई यह cases में आये हैं लिखा है if transfer of the employees concerned are not affected within this period the NOC in such case same बात है के mandatory रूप से revalidate किया जाए the employee should be relieved on transfer only after reconfirm यानि validity confirm करने के बाद NOC की यह था 1 October 2020 का लेटर जिसके बाद से भी relieving नहीं हो रहा था इसको देखते हुए इसमें changes ला करके फिर से उसको एक साल का इनोसी वाला लेटर current वाला जो वीडियो में ने बनाया है उसमें बनाया गया यह यह उसका updated version है अब 6 महने का था उस समय तक relief नहीं किया अब एक साल की validity कर दी गई है यह अभी कहना मुश्किले की करमचारियों कभी एक साल के जब कहीं दो साल ना वेट करवाई यह लोग क्योंकि कई तरफ के cases आये हैं जिसमें transfer इनका proper manner में नहीं करवाया जाता और सही समय पैनोसी आने वागा transfer नहीं होता है कई बार employee खुझ छोड़ देता है उसके बार जाने की इच्छा त्याग देता है और जब तो एक दो case ऐसे भी देखे हैं कि वहाँ से transfer लेके गए उन्हें उस division में नहीं दिया गया उसके बाद उन्हें किसी और division में दिया गया वहाँ वो काम जब किये उस दर्मियान में उनके साथ accidents जैसे दुर घटनाएं भी ही उसके बावजूद 20-20 साल senior रहे करमचारी वापस back to parent division mutual अबगरा करवा के वापस आ गया हैं bottom junior बनना पसंद किये हैं अपने seniority हो के still वहाँ पे काम करना नहीं पसंद किये हैं तो इसी तरह की समस्या परेशानी आती है इसका updated version जो लेटर है जो मैं वीडियो बनाया है देखते हैं किस पे भी क्या implementation होते हैं उम्मीद बहुत बड़ी नहीं है कर्मचारियों का और बाबुगिरी को देखते हुए लेकिन फिर भी positive रहने में कोई दिकत भी नहीं है तो यह था अपडेट और जो दो लेटर है उसमें एक mutual transfer के timeline के समन्द में है जो मैंने और लड़ी वीडियो बनाया हुआ है और तीसरा on request transfer के timeline के में वीडियो अच्छा लगा हुए लाइक से subscribe भी करिए धन्यवाद